क्योंकि इसके लिए ना तो किसी सीटी स्कैन की ज़रूरत होती है, ना ही किसी एमआरआई की ज़रूरत होती है। DSM-5 में जो क्राइटेरिया दिया गए हैं वो टोटल अठारह हैं और अठारह में से जो नौ क्राइटेरिया हैं वो हाइपर एक्टिविटी और इम्पल्सिविटी के हैं और जो नौ क्राइटेरिया हैं वो इनअटेंशन के हैं। उनके एक्सीडेंट रेट्स जो हैं वो भी ज़्यादा होते हैं, उनको जॉब चेंज करने के रेट्स भी जो उनके ज़्यादा होते हैं आने वाले टाइम में। रिलेशनशिप में भी दिक्कत आती है। अगर बच्चा काफ़ी छोटा है तो उसमें ऑक्यूपेशनल थेरेपी की जा सकती है, अगर बच्चा थोड़ा बड़ा है तो उसकी कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी की जा सकती है। उसका स्ट्रक्चर जो है वो काफ़ी ऑर्गेनाइज़ किया जा सकता है या टाइम टेबल उसका शेड्यूल बनाया जा सकता है और एक्टिविटीज़ जो हैं वो छोटी की जा सकती हैं ताकि वो उनको पूरा कर सके और उसे सेंस ऑफ अचीवमेंट मिल सके। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करते हैं एक 12 साल के बच्चे की जिसकी शिकायत तो अक्सर पिछले 2-3 साल से स्कूल से आ रही थी, बट वो पढ़ाई में थोड़ा ठीक था तो काम चल ही रहा था। पर हाँ, मम्मी तो उनकी परेशान थी, वो चाहती थी कि किसी psychologist या psychiatrist को दिखाएं, बट दादा दादी इसके ख़ास खिलाफ थे क्योंकि उनके हिसाब से तो उनका पुत्र भी जो था वो काफ़ी चंचल था और वो भी टाइम के साथ ठीक हो गया, अच्छी खासी उसकी नौकरी लगी हुई है और ज़िंदगी में सक्सेसफुल है, तो आने वाले टाइम में ये भी सक्सेसफुल हो जाएगा, इसको दिखाने की क्या ज़रूरत है। बट कोरोना ने सब कुछ बदल के रख दिया क्योंकि दोनों ही पेरेंट्स की वर्क फ्रॉम होम हो गया, उनको अपनी मेड हटानी पड़ी क्योंकि घर में ओल्ड एज वाले लोग थे और उनकी उन्होंने बेटी में और बेटे में ज़मीन आसमान का फ़र्क देखा। बेटी को कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, वो सारी चीज़ें अपने आप ढंग से मैनेज कर लेती थी। बट जो बेटा था उसको पहले तो यही उठाना ही सुबह एक मुसीबत होती थी कि उठ जा उठ जा तेरी क्लास है। उसके बाद क्लास के लिए उसको बिठा दिया तो कभी अपना पेन पकड़ के डांस कर रहा है, कभी रबड़ पकड़ के डांस कर रहा है, कभी फ़ोन ही घुमा रहा है। और कई बार तो घर वाले देख के हैरान हो जाते थे कि फ़ोन में वो क्लास अटेंड करने के बजाय गाने ही सुन रहा है या कोई और वीडियो ही देख रहा है और कान में उसने लीड लगाई हुई है, घर वालों को पता ही नहीं है कि हो क्या रहा है। और अगर वो बैठा भी है चेयर पे तो अचानक ही वो खड़ा हो जाएगा, मुझे बोलेगा मुझे पानी चाहिए, मुझे दूध दे दो, मुझे सैंडविच दे दो, मुझे भूख लगी है, क्या मैं खाना नहीं खा सकता, कमाल है। अब स्कूल में तो ये सब ड्रामे नहीं होते बट घर में तो ये सारी चीज़ें होती हैं। उसके बाद जो है वो चलने की जगह भागना शुरू कर देता था। ऐसा तो स्कूल में टीचर उसकी कंप्लेन करती थी, बट घर में भी उन्होंने देखा कभी वो बेड पे जंप कर रहा है, कभी वो सोफे पे जंप कर रहा है, कभी घर से बाहर भागने के लिए जंप कर रहा है। तो उसकी वजह से उसकी माँ और पापा दोनों ही काफ़ी परेशान हो गए थे। उसके बाद ये है कि वो बोलता ही बहुत ज़्यादा है, चुप ही नहीं होता और दो लोग आपस में बात कर रहे होते हैं, इवन दादा दादी भी बात कर रहे होते हैं तो उसमें तसल्ली नहीं होती कि वो चुप हो जाए। और कई बार तो घर वालों ने अपनी बात अभी पूरी भी नहीं की होती और वो बीच में टांग अड़ाने लगता है। तो उसकी मम्मी को याद आया कि टीचर भी ये बोला करती थी कि मैं अभी सवाल पूछ के पूरा भी नहीं करती हूँ, ये पहले ही आंसर कर देता है, अभी तो मैंने क्वेश्चन भी पूरा नहीं किया होता, सुनता भी नहीं है ढंग से कि मैंने क्या क्वेश्चन कहा है। और स्कूल की टीचर भी इसकी शिकायत करती थी, कभी इसकी रबड़ गुम जाती है, कभी इसकी पेंसिल गुम जाती है और इसका ध्यान कहीं और ही रहता है, मैं क्लास में होमवर्क लिखाती रहती हूँ, ये पूरा कॉपी ही नहीं करता। और कोई भी काम जो लंबे जैसे ग्रामेटिकल जो छोटे मोटे अगर एम सी क्यू टाइप है वो तो ये पूरा कर देता है पेपर में, लेकिन अगर लंबे लंबे आंसर लिखने हो तो इसको लिखने में जो है बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है और कभी इसकी रबड़ गुम जाती है, कभी इसकी पेंसिल गुम जाती है, कई सारी शिकायतें आती थी, बट वो नज़रअंदाज हो जाती थी। बट वही सब लाइव शो जब घर वालों को देखने के लिए मिला तो उनको लगा कि अब हमें प्रोफेशनली दिखाने की ज़रूरत है। तो जब मैंने उनको देखा और उनसे बात की और उनकी प्रॉब्लम को समझा तो मैंने कहा इनको तो ADHD हो सकता है। तो उनके पापा ने पूछा कि डॉक्टर साहब आपको कैसे पता कि इनको ADHD हो सकता है? अब मैंने कहा देखिए, एक तो इसके इंटरनेशनल क्राइटेरिया होते हैं और उसके अलावा भी आप चाहते हैं तो एक साइकोलॉजिकल असेसमेंट भी होती है जो बाकायदा स्केल्स होते हैं, नंबरिंग आती है, तो आपको बताया जा सकता है कि आपका बच्चा कितना हाइपर एक्टिवेट है, हाइपर एक्टिव है। क्योंकि इसके लिए ना तो किसी सिटी स्कैन की ज़रूरत होती है, ना ही किसी एमआरआई की ज़रूरत होती है। DSM-5 में जो क्राइटेरिया दिया गए हैं वो टोटल 18 हैं और 18 में से जो 9 क्राइटेरिया हैं वो हाइपर एक्टिविटी और इम्पल्सिविटी के हैं और जो नौ क्राइटेरिया हैं वो इनअटेंशन के हैं। तो कौन से वो क्राइटेरियाज हैं दोस्तों हम जान लेते हैं और मैं बुक की मदद भी लूँगा अगर बीच में मैं अभी किसी क्राइटेरिया पे स्लिप हो जाता हूँ। तो अगर सबसे पहले हम बात करते हैं इम्पल्सिविटी की, हाइपर एक्टिविटी और इम्पल्सिविटी तो दोनों इकट्ठे होते हैं। हाइपर एक्टिविटी के छः होते हैं और इम्पल्सिविटी के तीन क्राइटेरिया होते हैं। तो तीन क्राइटेरिया में इम्पल्सिविटी में क्या होता है, अपनी टर्न की वेट नहीं कर पाना। जैसे वो अपने दाल की टर्न की भी वेट नहीं कर पाता था, या स्कूल में शिकायत आएगी कि लाइन में लगना होता है तो ये अपने टर्न की वेट नहीं कर पाता। उसके बाद होता है दूसरों की बातों में टांग अड़ाना। जैसे वो अपने दादा दादी की बात में टांग अड़ाता था, या क्लास में भी दो बच्चे बात कर रहे होते थे या टीचर कई बार पढ़ा रही होती थी तो बीच में टांग अड़ाना। उसके बाद है दूसरों की बात पूरे सुने बिना ही जवाब दे देना, मतलब ब्लर्टिंग द आंसर, जो क्राइटेरिया में लिखा हुआ है कि सामने वाला अगर कुछ कह रहा है पहले हम पूरी बात तो सुन लें, उसके बाद हम अपनी बात बोलेंगे ना। अगर हम पहले ही बोलने लग जाएंगे तो तो गड़बड़ हो जाएगी। उसके बाद हम आ जाते हैं हाइपर एक्टिविटी। हाइपर एक्टिविटी में जो पहला क्राइटेरिया आएगा वो आएगा फिजिटिवनेस। हाथ जो है वो हमेशा चलते रहेंगे, चाहे वो उसके हाथों में पेंसिल हो, चाहे रिमोट कंट्रोल हो, चाहे मोबाइल हो या कुछ और हो, वो हमेशा चलते ही रहेंगे। अगर चाउमीन भी खा रहे हैं तो वो घूमती ही रहेगी, वो टिकेगी नहीं, शांति नहीं आएगी उसमें। उसके बाद है अपनी क्लास, अपनी चेयर से खड़े हो जाना जब उम्मीद ना की जाए, चाहे वो स्कूल की बात हो चाहे घर की बात हो। जैसे घर में वो अगर अपनी ऑनलाइन क्लासेस भी ले रहा है तो वो टिक के नहीं बैठ पा रहा, वो अचानक उसको कभी सुसु आ रहा है, अचानक कभी उसको दूध चाहिए, अचानक उसको कभी खाने के लिए कुछ और चाहिए। तो ये जो है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि वो टिक के बैठ नहीं पाते। फिर चलने की जगह भागना, टीचर तो ये कहती थी कि ये चलने की जगह भागता है, लेकिन अब घर वालों ने भी देखा कि कभी ये तो सोफे पे जंप करता है, कभी घर में जंप करता है, बेड पे जंप करता है। अब उसका भी एक रीज़न है कि बच्चा अगर बिल्कुल खेलने भी बाहर नहीं जा पा रहा, स्कूल नहीं जा पा रहा, उसकी एनर्जी चैनलाइज नहीं हो पा रही, तो जहाँ चैनलाइज हो पाएगी जिस एंगल से वो वैसे ही चैनलाइज करेगा। इसके अलावा तीन क्राइटेरिया और हैं। हमेशा ऐसा लगता है जैसे इसमें मोटर लगी हुई है, ये थकता क्यों नहीं है, सुबह भी खेलता है, दोपहर को भी खेलता है, शाम को भी खेलता है, सब लोग थक जाते हैं बट इसकी एनर्जी जो है वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेती। उसके बाद जो अगली बात है, बोलता ही बहुत ज़्यादा है, मतलब सिर्फ खेलता नहीं है, शरीर से नहीं खेलता, मुंह से भी बहुत ज़्यादा बोलता है। कभी दादी से बात कर रहा है, कभी अपनी बहन से बात कर रहा है, अपनी कभी माँ से बात कर रहा है, कभी फ़ोन पे दोस्तों से बात कर रहा है। फिर भी जो है इसकी बातें जो हैं वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेती। बल्कि इसका जो अगला क्राइटेरिया आता है वो ये आता है कि जब कोई लेजर एक्टिविटीज़ भी होती है, मतलब जब वो खेल भी रहा है तब भी बोलेगा मेरी कार जा रही है, मेरा पराठा उड़ रहा है, और उसके बाद जो मेरी ट्रेन चल रही है। तो मतलब जो वो खेलता है उस टाइम भी वो चुपचाप नहीं खेल सकता, उस टाइम भी वो कुछ ना कुछ कहता ही रहेगा। तो इन नौ में से अगर कोई भी छः क्राइटेरिया प्रेजेंट है और वो छः महीने से ज़्यादा हैं तो हम कंफर्टेबली कह सकते हैं कि किसी को ADHD है और वो हाइपर एक्टिविटी वाली ADHD है। इससे ज़्यादा हम डिटेल में जाना चाहते हैं तो बाकायदा कुछ स्केल्स आते हैं जो साइकोलॉजिकली असेस कर सकते हैं कि किसी को ADHD है या नहीं। उसके लिए अभी इनअटेंशन के क्राइटेरियाज जो हैं वो बाकी हैं और इसके लिए कोई सीटी स्कैन या एमआरआई नहीं होता जिसके थ्रू टेस्ट करने से हमें पता लगेगा किसी को ADHD है या नहीं। ये तो क्राइटेरिया बेस्ड डायग्नोसिस ही है या सिम्टम्स बेस्ड डायग्नोसिस भी है। तो अगला जो क्राइटेरिया आएगा वो आएगा इनअटेंशन का, जो टोटल नौ है, जो वन बाय वन मैं आपसे डिस्कस करूंगा। सबसे पहला होता है कि क्लोज अटेंशन या केयरलेस मिस्टेक्स। जैसे खासकर अगर स्कूल का होमवर्क हो रहा है तो उसमें कोई ना कोई सिली मिस्टेक हो जाएगी और वो बार बार जो कॉपी जो है रेड हो जाएगी। अब आजकल तो कॉपी रेड नहीं होगी, बट जो घर वालों को अपलोड करना, होम होमवर्क करना होगा, उसमें उनको काफ़ी दिक्कत आएगी क्योंकि वो छोटी छोटी सिली मिस्टेक्स करता है। और जो अगला क्राइटेरिया है वो इससे मिलता जुलता ही है, वो है सस्टेन अटेंशन। मतलब जैसे कई चीज़ें होंगी, जैसे पैराग्राफ रीड करना है, अगर तो फिल इन द ब्लैंक्स करने हैं, कोई एमसीक्यूज टाइप आंसर करने हैं, तब तो फटाफट कर दिए। बट अगर कोई लंबा रीडिंग वाला काम आ गया है जिसमें ध्यान जो है वो 10-15 मिनट के लिए लगाना पड़ेगा, फिर तो बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि 10 मिनट तो टिक के बैठना भी उसको मुश्किल होता था। उसी तरह 10 मिनट टिक के बैठ के एक काम को लंबे समय तक ध्यान देना भी जो है वो एक मुश्किल काम है। उसके बाद है जैसे कई बार बात सुनता ही नहीं है, उसको ऐसे लगता है लोगों को कि ये बात ही नहीं सुन रहा है, जानबूझ के कर रहा है या किसको परेशानी है। कई बार ऐसा हो सकता है कि वो उसका ध्यान ही कहीं और हो, आपने बोला उसने आपकी बात को सुना ही नहीं। और ये कंप्लेंट जो है टीचर भी अक्सर पेरेंट्स को किया करती थी, तब वो समझ नहीं पाते थे, बट अब वो समझने लगे थे। उसके बाद था इंस्ट्रक्शन को फॉलो नहीं करेंगे। जैसे उसको बोला कि जाओ अपनी प्लेट रखो खाने की किचन में और जाओ मेरे लिए जो है चाय डाल के ले आओ। अब बारह साल का बच्चा है तो वो कम से कम चाय तो डाल के ला ही सकता है। तो किचन में अपनी प्लेट तो रखा है लेकिन पानी ले आया, क्योंकि उसका ध्यान ही कहीं और था। उसने ध्यान से सुना ही नहीं कि मम्मी ने या पापा ने या दादा ने या दादी ने क्या बोला है उसको करने के लिए। तब क्योंकि वो ध्यान नहीं दे पाता इसलिए वो इंस्ट्रक्शंस को ठीक से फॉलो भी नहीं कर पाता। अगला जो पॉइंट है वो है चीज़ों को ऑर्गेनाइज करना। जैसे आपको पढ़ाई करनी है या मान लो सुबह ऑनलाइन क्लास भी करनी है, तो बाकायदा आपके पास एक रफ़ कॉपी होनी चाहिए, एक पेन होना चाहिए, आपके पास एक बुक होनी चाहिए और आप फ़ोन स्टैंड पे लगाएं ताकि आपको बार बार उसको छूने की ज़रूरत ना पड़े। तो एक वेल ऑर्गेनाइज सिस्टम से आप अपनी क्लास को अटेंड कर सकते हैं, जैसा कि उनकी बेटी करती थी। लेकिन जो उनका बेटा है वो तो सुबह पहले उठेगा ही पंद्रह मिनट पहले और उसके बाद सीधा जो है कंघी की शर्ट पहनी ऊपर से ही बनियान के ऊपर, और उसके बाद बैठ गए सामने, और उसके बाद जो है क्लास है वो चल रही है, अब उसमें कुछ टीचर ने कहा तो ना उसके पास पेन है ना कॉपी है जिसको वो लिख सकता है, ना इंस्ट्रक्शंस को फॉलो कर सकता है, ना ही उसको ध्यान रहेगा, तो प्रॉब्लम तो आएगी। अगला जो पॉइंट है वो है कि अगर किसी भी एक्टिविटी में सस्टेन मेंटल अटेंशन, वही पुरानी वाली बात होगी, क्राइटेरिया को घुमा के लगाया गया है कि अगर कोई भी एक्टिविटी है जिसमें सस्टेन मेंटल अटेंशन चाहिए होगी, जैसे आपको लूडो भी खेलनी है, आपको अगर चेस भी खेलनी है तो उसमें भी प्रॉब्लम आएगी। अगर आपको फुटबॉल खेलनी है तो तो ठीक है क्योंकि उसमें इधर से उधर भागना है, पकड़म पकड़ाई खेलनी है तो भी ठीक है, लेकिन अब तो ज़्यादातर गेम्स घर में बैठ के खेलनी है तो उसमें भी जो है प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि वहाँ पर एक लंबे समय तक हमें अटेंशन या कंसंट्रेशन की ज़रूरत पड़ेगी जो कि बच्चे के पास है ही नहीं। उसके बाद है कि जैसे अगर वो पढ़ाई कर रहा है या क्लास भी अटेंड कर रहा है, पीछे से पापा निकल गए या मम्मी निकल गई तो उसका ध्यान उधर चला जाएगा, या अगर वो खेल भी रहा है या टीवी भी देख रहा है तब भी कुछ घर में कुछ और हो रहा है तो ध्यान जो है उधर चला जाएगा। तो एक चीज़ पे टिकता नहीं है या फोकस नहीं कर सकते जिसको वो बोलते हैं। और जो लास्ट क्राइटेरिया आएगा फॉरगेटफुल इन डेली एक्टिविटीज़, मतलब रूटीन में कुछ एक्टिविटीज़ तो रोज़ करनी है कि आपको रोज़ नहाना है, रोज़ खाना खाना है इतने बजे, रोज़ इतना काम करना है, या टाइम टेबल को फॉलो करना है कि आपको पता है कि दस बजे ये करना है, ग्यारह बजे ये करना है, या दो बजे ट्यूशन टीचर आएंगी या ऑनलाइन क्लास होगी, तो इन चीज़ों को भी जो है वो ऑर्गेनाइज नहीं कर पाते या उन डेली एक्टिविटीज़ को भी नहीं कर पाते। तो इन नौ में से अगर छः क्राइटेरिया प्रेजेंट है तो हम कह सकते हैं कि इनअटेंशन है। तो कुछ में दोनों के कॉम्बिनेशन होगा, कुछ में एक होगा। अब लगभग जो है वो सात से आठ परसेंट बच्चों को ADHD होता है, टाइम के साथ वो घटता जाता है, बारह पंद्रह साल की उम्र तक आके कम हो जाता है। बट ये है कि बारह से बीस साल की उम्र ख़त्म होने के बावजूद भी लगभग ढाई परसेंट लोगों को या जो आधे fifty fifty to sixty percent लोग हैं उनको Adult ADHD हो जाता है, जिसके में जिसकी हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों जैसे कि मैंने बताया कि ADHD जो है वो एक सिम्टोमेटिक डायग्नोसिस है, इसका मतलब ये नहीं है कि इसके कोई मेडिकल बेसिस नहीं है। इसमें डोपामिन और नॉरएपिनेफ्रिन दो केमिकल्स जो है उनकी कमी की वजह से हो जाता है। बट मैं अगर रिपीट करूँ तो दोबारा इसमें सीटी स्कैन या एमआरआई कराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आ, इसमें मैक्सिमम अगर आप कराना चाहते हैं तो ये तो क्राइटेरिया वैसे सफिशेंट है, बट काफ़ी पेरेंट्स जो हैं वो सेटिस्फाई नहीं होते, वो चाहते हैं कि एक पर्टिकुलर साइंटिफिक टेस्ट हो जिसकी वजह से जिसकी जिसके बेसिस पे हम ये कह सकें कि ADHD है, तो वो भी अवेलेबल है जो एक psychologist कर सकता है। उसके अलावा क्या होता है, उम्र के साथ ये भी एक फैक्ट है कि हाइपर एक्टिविटी थोड़ी कम हो जाती है, बट उसके बाद इम्पल्सिविटी कम होती है, पर इनअटेंशन जो है वो काफ़ी सारे लोगों की लाइफ लॉन्ग भी रह सकती है, या इवन हाइपर एक्टिविटी भी हो सकता है कि एज के साथ इम्प्रूवमेंट ना आए। तो इसमें जो बच्चे हैं उनमें इम्पल्सिविटी ज़्यादा होती है, उनके एक्सीडेंट रेट्स जो हैं वो भी ज़्यादा होते हैं, उनको जॉब चेंज करने के रेट्स भी जो उनके ज़्यादा होते हैं आने वाले टाइम में, रिलेशनशिप में भी दिक्कत आती है और एडिक्शन में भी प्रॉब्लम आती है। और इसमें जो मेडिसिन दी जाती हैं वो स्टिमुलेंट्स होती हैं जो कि मिथाइल फेनिडेट या एटोमॉक्सिटीन के नाम से आती हैं, जो स्टिमुलेंट्स होती हैं, इनके साइड इफेक्ट्स पड़ते ही घर वाले डर जाते हैं, बट नंबर वन मेडिसिन यही होती है। उसके अलावा जो नंबर टू मेडिसिन होती है वो एटोमॉक्सिटीन होती है, वो भी एक अच्छी मेडिसिन है, बट नंबर वन और नंबर टू में काफ़ी फ़र्क होता है।
और इवन जो Adult ADHD है उसमें जो ड्रग ऑफ चॉइस है वो स्टिमुलेंट्स ही है। इसके अलावा जो है हम अगर बच्चा काफ़ी छोटा है तो उसमें ऑक्यूपेशनल थेरेपी की जा सकती है, अगर बच्चा थोड़ा बड़ा है तो उसकी कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी की जा सकती है, उसका स्ट्रक्चर जो है वो काफ़ी ऑर्गेनाइज़ किया जा सकता है या टाइम टेबल उसका शेड्यूल बनाया जा सकता है, और एक्टिविटीज़ जो हैं वो छोटी की जा सकती हैं ताकि वो उनको पूरा कर सके और उसे सेंस ऑफ अचीवमेंट मिल सके। तो ये सब सारी चीज़ें करने के लिए हमें एक्चुअली उसके पेरेंट्स की कॉपरेशन की भी ज़रूरत है, उसकी ट्यूशन टीचर की कॉपरेशन की ज़रूरत है, उसके स्कूल की टीचर के साथ भी कॉपरेशन की ज़रूरत है। जब सबको पता होगा और सब लोग समझ पाएंगे कि बच्चे को प्रॉब्लम है और बच्चा खुद भी समझ पाएगा, और उसके बाद उसका जितनी भी मोडालिटीज़ पॉसिबल हैं, चाहे वो साइकोलॉजिकल एंगल से या ऑक्यूपेशनल थेरेपी के एंगल से या मेडिसिन पॉइंट ऑफ व्यू से, जब उसकी मदद होगी तो उसमें काफ़ी ज़्यादा फ़र्क आएगा। और कोई भी बच्चा नहीं चाहता कि उसके पेरेंट्स उसके ऊपर प्राउड ना करें या उसके टीचर्स उस पर प्राउड ना करें, बट वो अगर मेहनत करने के बावजूद भी नहीं कर पा रहा है तो उसका कॉन्फिडेंस काफ़ी कम हो जाएगा, जिसकी वजह से उसे घबराहट होने लगेगी या उसको डिप्रेशन होने लगेगा या उसको फ्रस्ट्रेशन बहुत जल्दी हो जाएगी, गुस्सा बहुत ज़्यादा आ जाएगा। और ADHD में कुछ कॉम्बिनेशन प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं, बच्चे को स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटी हो सकती है। इसके लिए आप अलग से हमारी सीरीज़ वीडियोस जो है ऑलरेडी देख सकते हैं कि उसको हिंदी, इंग्लिश या मैथ्स किसी खास पर्टिकुलर सब्जेक्ट में प्रॉब्लम है, या कई बार ऑटिस्टिक बच्चे भी होते हैं जो काफ़ी हाइपर एक्टिविटी हाइपर एक्टिव होते हैं, और कई बच्चों को जो है वो कंडक्ट या ऑपोजिशनल डिसऑर्डर भी हो सकता है जिसमें बच्चे काफ़ी गुस्से वाले या बदतमीज़ भी हो जाते हैं। तो हमें देखना, और कई बार ऐसा भी होता है कि बच्चे का आईक्यू नॉर्मल है, कई बार ऐसा होता है कि बच्चे का आईक्यू अबव एवरेज है, किसी का होता है बिलो एवरेज है। तो काफ़ी सारे परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशंस पॉसिबल हैं। जब हम इन सब सारी चीज़ों को ठीक से समझ पाएंगे, असेस कर पाएंगे, तभी तभी हम बच्चे के बारे में जो है वो बेस्ट राय दे पाएंगे। तो अगर हम समराइज़ करें तो ये काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम है जो मेनली बच्चों में होती है, बट अडल्ट में भी ये फिफ्टी परसेंट रह सकती है। उसके लिए अलग से हम वीडियो बनाएंगे। तो ADHD में क्या होता है कि हाइपर एक्टिविटी हो सकती है, इम्पेशंस या इम्पल्सिविटी हो सकती है, और उसके अलावा ध्यान की कमी हो सकती है। बट इसकी वजह से काफ़ी सारी और प्रॉब्लम्स भी क्रिएट हो सकती हैं। और इसके लिए कोई सीटी स्कैन या एमआरआई कराने की ज़रूरत नहीं है। पहले तो ये क्राइटेरिया के बेसिस पे ही डायग्नोसिस हो सकता है, बट उसके अलावा अगर आप चाहते हैं तो साइकोलॉजिकल असेसमेंट हो सकती है। कुछ स्केल्स आते हैं जिसके अंदर नंबरिंग आ जाती है, जिसकी कट ऑफ से हम पता लगाया सकता है कि बच्चे को ADHD है या नहीं। और अगर हम ट्रीटमेंट पॉइंट ऑफ व्यू की बात करें तो सबसे पहले इसमें मेडिसिन का रोल आता है, और मेडिसिन में भी स्टिमुलेंट्स का रोल आता है, और उसके बाद जो है बाकी सारी चीज़ें भी हो सकती हैं depending on the age of the child. अगर बच्चा छोटा है तो उसमें ऑक्यूपेशनल थेरेपी हो सकती है, और अगर बच्चा थोड़ा बड़ा है तो उसमें सीबीटी भी हो सकती है, उसकी स्ट्रक्चर्ड एनवायरनमेंट भी हो सकता है, और एक्टिविटीज़ को छोटा बनाया जा सकता है ताकि उसकी कंफर्ट के हिसाब से उन चीज़ों को किया जा सके, या उसको जो टास्क दी जाए वो ऐसी दिए जाएँ जिसमें वो एक सेंस ऑफ अचीवमेंट को प्राप्त कर सके। तो अगर इस तरह की चीज़ें हम करते हैं तो बच्चे का कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा और उसमें फ़र्क भी आएगा। जब ये सारी चीज़ें वो कर पाएगा तो वो काफ़ी कंफर्टेबल फील करेगा। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, धन्यवाद।